Hello everyone, very good morning to all of you. I hope आप सभी फिट एंड फाइन होगे और एग्जाम की तैयारी कर रहे होगे। तो आज के इस वीडियो में 6 अक्टूबर 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग डिस्कस करेंगे। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप दोनों को वहां से अवेल कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे मॉडर्न हिस्ट्री से एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन ये था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का ये कौन सा कानून था या एक्ट था जिसके द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को एक्सेसिव राइट दिए गए थे भारत में बिजनेस के लिए। मतलब जिसको आप बोल सकते हो एक मोनोपोली के तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ये राइट दिए गए थे कि आप खुले तौर पर पूरे भारत में व्यापार कर सकते हो, अपनी फैक्ट्रीज स्टैब्लिश कर सकते हो और उन फैक्ट्रीज के आधार पर जितना चाहे उतना आप टैक्स भी लगा सकते हो। तो इसके लिए चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे का यह कानून था जिसके तहत विशेषाधिकार दिए गए थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। आप में से कई सारे स्टूडेंट ने सही जवाब दिया था सत्रह सौ तिरानवे का एक्ट। जिनको नहीं आंसर पता था आप लोग भी अब से ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन है आज का, उत्तर प्रदेश के फैजाबाद छावनी का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ सरकार के द्वारा अभी तक जिस रेलवे स्टेशन को फैजाबाद छावनी के नाम से जाना जाता था या फैजाबाद कंटेनमेंट एरिया के नाम से जाना जाता था, अब इसका नाम बदलकर अयोध्या छावनी कर दिया गया है। ध्यान रहे आपको, साल 2018 में फैजाबाद का नाम बदल के फिर से अयोध्या कर दिया गया था। फिलहाल इसके लिए क्योंकि अयोध्या कैंट ये अपने आप में एक डिफेंस जोन है या फिर आप बोल सकते हो डिफेंस कंटेनमेंट एरिया है, इसके लिए राज्य सरकार को डिफेंस मिनिस्ट्री से अप्रूवल लेना पड़ा। तो यहाँ पर रक्षा मंत्रालय के द्वारा अप्रूवल दिया गया और उसी के आधार पर योगी आदित्यनाथ सरकार ने इसका नाम बदल के अयोध्या छावनी कर दिया है। आपको याद होगा तीन दिन पहले मैंने आपको करंट अफेयर में बताया था कि अभी हाल ही में लता मंगेशकर क्रॉसिंग का उद्घाटन भी किया गया है अयोध्या के अंदर, जहां पर एक नई वीणा का इंस्टॉलेशन किया गया है। ये जो वीणा है ये स्पेशली ग्रेटर नोएडा में बनाई गई और वहां से लाकर इसको अयोध्या में इंस्टॉल किया गया है लता मंगेशकर क्रॉसिंग में। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में आसरा नाम की एक योजना है जिसको कौन सी राज्य सरकार के द्वारा गरीबों के लिए पेंशन योजना के तौर पर शुरू किया गया है? तो आसरा नाम की pension for poor scheme launch करी गई है तेलंगाना में चंद्रशेखर राव सरकार के द्वारा। बेसिकली अगर बात करी जाए तो ये जो आसरा योजना है इसकी शुरुआत साल 2014 में ही करी गई थी, लेकिन जब 2014 में इसको लॉन्च किया गया था तब ये जो फिजिकली डिसेबल्ड लोग हैं, जो विडोज हैं, जो ओल्ड पीपल हैं, उनके लिए लॉन्च करी गई थी। और साथ में तेलंगाना के अंदर जो बीड़ी वर्कर्स हैं, जो बीड़ी बनाने वाले कारीगर हैं, उनके लिए लॉन्च। लेकिन अभी हाल ही में इसको कंसीडर किया गया है बिलो पावर्टी लाइन के लिए। तो कहने का मतलब यह है कि अब यह योजना ओल्ड पीपल के लिए, विडोज के लिए, फिजिकली डिसेबल्ड जो लोग हैं, जो बीड़ी बनाने वाले जो कारीगर हैं उनके लिए, और साथ में इनके अलावा जितना भी गरीब तबका है तेलंगाना का, उन सबको इसके तहत फायदा मिलेगा पेंशन फॉर पुअर स्कीम के अंतर्गत। इसका मेन मकसद यह है कि तेलंगाना के अंदर हर एक गरीब को फायदा मिलना चाहिए इसका। तेलंगाना में इस टाइम पे चंद्रशेखर राव की सरकार है और यहाँ पे गवर्नर है तमिलसई सुंदरराजन। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में Singapore formula one grand prix 2022 का किसके द्वारा जीता गया है? तो इस बार का सिंगापुर में हुआ जो फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स है, इसको जीता है सर्जियो पेरेज ने। सर्जियो पेरेज कौन सी टीम से खेलते हैं? तो आपको ध्यान रखना है, ये रेड बुल टीम से खेलते हैं। सेकंड नंबर पे रहे चार्ल्स लेरक, ये खेलते हैं फरारी टीम से, और थर्ड नंबर पे रहे कार्लोस सेंच, ये भी खेलते हैं फरारी टीम से। इस साल 2022 के जितने भी फार्मूला वन है, अगर आप उनमें थोड़ी सी नजर डालो तो आपको देखने को मिलेगा कि सबसे ज्यादा फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स इस बार मैक्स वेर्स्टैपन ने ही जीते हैं। इतने सारे ग्रैंड प्रिक्स मैक्स वेर्स्टैपन ने जीते हैं। टोटल अभी तक 2022 में ये 11 फार्मूला वन जीत चुके हैं। इनके बाद चार्ल्स लेरक हैं जो कि तीन फार्मूला वन जीत चुके हैं, और तीसरे नंबर पे सर्जियो पेरेज हैं जिन्होंने अभी तक दो फार्मूला वन जीते हैं 2022 में। तो सर्जियो पेरेज का ये दूसरा फार्मूला वन था, इससे पहले इन्होंने मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता था। अगला क्वेश्चन है, एलोन मस्क के द्वारा अभी हाल ही में एक रोबोट का प्रोटोटाइप लॉन्च किया गया है, इसका नाम क्या है? प्रोटोटाइप का मतलब होता है एक तरीके से आप बोल सकते हो एक ऐसा मॉडल जिसके ऊपर टेस्टिंग करी जाती है या फिर एक्सपर्टीज करी जाती है, या फिर आप सीधे सीधे ऐसे समझ लीजिए कि एक ऐसा मॉडल जिस पर किसी भी तरीके का आप एक तरीके से एक्सरसाइज कर सकते हो या फिर टेस्टिंग पर्पज से इसको लॉन्च किया जाता है। तो इस प्रोटोटाइप का नाम है जिसको रोबोट पर्पज से लॉन्च किया गया है, इसका नाम है ऑप्टिमस। क्या नाम है? ऑप्टिमस। और ये कंप्लीटली एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर पर हैंडलिंग है इसकी, और सेंसर पर इसकी सारी एक्टिविटीज आधारित हैं। और इसी रोबोट का यूज कुछ टाइम पहले टेस्ला के द्वारा auto pilot driving assistant system में किया गया था। मतलब टेस्ला के द्वारा जो ऐसी गाड़ियां लॉन्च करी गई थी जो कि ऑटो पायलट मोड पे चल सकती हैं, विदाउट ड्राइवर ये चल सकती हैं। ओके, आप इसमें बैठ जाइए, इस पे आप प्रोग्राम सेट कर दीजिए कि आपको यहाँ से यहाँ तक जाना है, और ये स्पेशल लेन पे गाड़ी इसी तरीके से चलती रहेगी। अगर कोई भी गाड़ी आती है तो ये अपने आधार पर ही, सेंसर के बेसिस पर ही ब्रेक लगाएगी, लेफ्ट या राइट लेन लेगी अपने हिसाब से स्मार्टली समझ के, और आपको गंतव्य स्थान तक पहुंचाएगी। जो इस रोबोट का वेट है ये है तिहत्तर किलो, सेवेंटी थ्री के जी। और एलोन मस्क इस टाइम पर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में से टॉप पर हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, पिछले दो साल से टॉप पर हैं। और टेस्ला के अलावा इनकी जो सबसे बड़ी कंपनीज में से एक है वो है स्पेस एक्स, स्पेस एक्स, जिसकी स्थापना करी गई थी साल 2002 में। इसी तरीके से आपको ध्यान रखना है, अमेजॉन के मालिक जो जेफ बेजोस हैं, इनकी भी एक स्पेस कंपनी है जिसका नाम है ब्लू ओरिजिन। इसकी स्थापना साल 2000 में करी गई थी।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में बिहारी पुरस्कार के बत्तीसवें संस्करण से किसको सम्मानित किया गया? तो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार इस बार दिया गया है माधव हाडा को। ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, इनका नाम है माधव हाडा। और माधव हाडा के द्वारा इनकी एक किताब लिखी गई है। इस किताब का नाम है पचरंग चोला पहर सखी रही। इस किताब के लिए इनको सम्मानित किया गया है बिहारी पुरस्कार के बत्तीसवें संस्करण से। यह किताब इन्होंने साल 2015 में लिखी गई थी। यहाँ पर आपको एक चीज और बता दूँ, ये जो बिहारी पुरस्कार है ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है और के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा तीन सम्मान दिए जाते हैं, जिनमें से सबसे बड़ा अवार्ड है सरस्वती सम्मान, दूसरे नंबर का जो अवार्ड है इसको बोलते हैं व्यास सम्मान, और तीसरे नंबर का जो हाईएस्ट ऑनर है इनके द्वारा जो दिया जाता है यह है बिहारी पुरस्कार। तो एक तरीके से आप बोल सकते हो माधव हाडा को बिहारी पुरस्कार, जो कि थर्ड हाईएस्ट ऑनर है के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से, इसके लिए इनको सम्मानित किया गया है। के के बिरला फाउंडेशन ये तीनों सम्मान हिंदी भाषा में लिटरेरी या पोइट्री वर्क के लिए देती है। फिलहाल इनको जो बिहारी पुरस्कार दिया गया है इसके लिए ढाई लाख रुपए का कैश प्राइज दिया जाता है और इसके अलावा एक ट्रॉफी भी दी जाती है। अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा अभी हाल ही में रेपो रेट को कितने बेसिस पॉइंट और बढ़ा दिया गया है? ये इस साल में तीसरी बार है जब आरबीआई के द्वारा रेपो रेट लगातार बढ़ाया जा रहा है। पहले मार्च के महीने में आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ाया, उसके बाद अभी अगस्त के महीने में बढ़ाया था और अब अक्टूबर के महीने में पहले ही सप्ताह में इसको बढ़ा दिया है। इस बार रेपो रेट को बढ़ा दिया है 50 बेसिस पॉइंट और टोटल ये कितना हो गया है, पहले 5.4 चल रहा था, अब 50 बेसिस पॉइंट इसको बढ़ा दिया गया है, तो अब ये 5.90% हो गया है। इसका सीधा असर उन पर देखने को मिलेगा। अगर आपने बैंक से कोई भी लोन लिया है तो अब आपकी जो ईएमआई होंगी वो सीधे-सीधे उस पर हैविली आपको डिप्रेस देने को मिलेगा। अल्टीमेटली आप ये बोल सकते हो कि जो लोग ईएमआई पर कोई भी सामान ले रहे हैं उनके लिए चीज़ें इस टाइम पर बहुत महँगी हो सकती हैं। पिछले पाँच सालों में पहली बार है जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एक साल के अंदर तीसरी बार रेपो रेट को बढ़ाया गया है। ये अपने आप में कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि बाजार में बहुत ज़्यादा स्लो डाउन चल रहा है, या फिर आप बोल सकते हो बाजार में बहुत ज़्यादा मुद्रा स्फीति चल रही है, जिसको कंट्रोल करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लगातार रेपो रेट को बढ़ाता जा रहा है। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी, इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में किया गया था और इसके गवर्नर हैं इस टाइम पे शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अंकटाड के द्वारा अभी हाल ही में साल 2022 के लिए भारत का जीडीपी ग्रोथ कितना प्रेडिक्ट किया गया है? तो अंकटाड ने पहले इसका प्रेडिक्शन दिया था करीब करीब आप ये बोल सकते हो 5.9 परसेंट के आसपास, लेकिन अब इसको घटाकर 5.7 परसेंट कर दिया है बाजार के स्लो डाउन को देखते हुए। साल 2021 में अंकटाड के द्वारा 8.2 परसेंट का प्रिडिक्शन था और साल 2023 के लिए प्रिडिक्शन 5.7 से भी कम दिया है, मतलब 4.7 दिया है इन्होंने प्रिडिक्शन। अल्टीमेटली आप ये बोल सकते हो कि अगला साल और ज़्यादा मुश्किल भरा हो सकता है बाजार के हिसाब से। अंकटाड जो है इसके इस टाइम पे सेक्रेटरी जनरल हैं रेबका ग्रिन्सपन। क्या नाम है? रेबका ग्रिन्सपन। और ये पहली ऐसी महिला है जो कि अंकटाड के सेक्रेटरी जनरल की पोस्ट पे कार्यरत है। इस टाइम पे अंकटाड का हेडक्वार्टर है जिनेवा और इसके एक सौ पचानवे मेंबर कंट्रीज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड के द्वारा पंजाब के अंदर जितने भी ग्रामीण स्कूल हैं इनमें बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए कितनी धनराशि आवंटित करी गई है? नाबार्ड ने 222 करोड़ की धनराशि अभी हाल ही में आवंटित करी है। इस पूरे पैसे का यूज पंजाब के अंदर जितने भी ग्रामीण स्कूल हैं इनके ढांचे को बेहतर बनाने के लिए किया जाएगा। इस पैसे की मदद से पंजाब के अंदर 2328 नए क्लासरूम्स बनाए जाएंगे, सात सौ बासठ लैब्स बनाई जाएंगी स्कूल के बच्चों के लिए। इसमें से फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो लैब होंगी, साथ में कंप्यूटर लैब्स भी होंगी। इसके अलावा 648 प्ले ग्राउंड्स बनाए जाएंगे और पंजाब के अंदर टोटल 23 डिस्ट्रिक्ट को कवर किया जाएगा। पंजाब में इस टाइम पे भगवंत मान की सरकार है, आम आदमी पार्टी की सरकार है। और यहाँ पे गवर्नर कौन है, जरा मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। नाबार्ड की स्थापना 1982 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके चेयरपर्सन है गोविंद रजुली चिंताला। अगला क्वेश्चन है एग्जिम बैंक, जिसको हम लोग बोलते हैं भारत का निर्यात आयात बैंक, या अंग्रेजी में बोले तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक इसको बोला जाता है। तो इसके द्वारा मालदीव्स को कितने का लाइन ऑफ क्रेडिट दिया गया है? तो एग्जिम बैंक के द्वारा अभी हाल ही में 100 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट एक बार फिर से मालदीव सरकार को दिया गया है। इस पैसे की मदद से मालदीव्स के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा। ये पहली बार नहीं है जब भारत सरकार मालदीव्स को लाइन ऑफ क्रेडिट दे रही है। इवन आपको बता दूं, ये छठवीं बार है, ये छठवां एलओसी है जो कि मालदीव्स को दिया गया है। अभी तक अगर टोटल बात करी जाए लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत मालदीव्स को कितना पैसा भारत सरकार दे चुकी है, तो ध्यान रखिएगा फोर पॉइंट, माफी चाहता हूं, तो ध्यान रखिएगा ये पैसा दिया गया है 1.43 बिलियन डॉलर। टोटल अभी तक इतना अमाउंट लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत मालदीव सरकार को भारत सरकार की तरफ से एलओसी के तहत दिया गया है। आपको पता है लाइन ऑफ क्रेडिट और लोन में अंतर क्या होता है? जैसे मान लीजिए आपने लोन लिया है, लोन आपने लिया सौ रुपए का और इसमें कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, तो आपको उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यह सौ रुपए वापस करने होंगे, जितना भी ब्याज एक्स्ट्रा लगेगा उसके आधार पर।
लेकिन अगर लाइन ऑफ क्रेडिट की बात करी जाए तो आप इसको ऐसा समझ लीजिए जैसे कि आपको कोई व्यापार शुरू करना है और आपके पास पैसे की कमी पड़ रही है, आप लोन वगैरह ले चुके हो और बैंक आपको लोन भी नहीं दे रहा है। इस केस में आपको पैसे की तो स्टिल जरूरत है ही है। तो मान लीजिए मैंने आपको बोला कि मैं आपको ये सौ रुपये देता हूं जिसकी आपको जरूरत है, लेकिन इसके बदले में मुझे आपसे रेवेन्यू बेसिस पर शेयर चाहिए होगा। That is called line of credit. अब ये आप पे डिपेंड करता है, हो सकता है जैसे कि मैं आपको बोलूं कि मैं आपको सौ रुपए दे रहा हूं आपका ये प्रोजेक्ट शुरू करने में, और इसके आधार पर अगले पांच साल तक मुझे आपके बिजनेस में पांच परसेंट का रेवेन्यू चाहिए। मतलब आपकी जितनी भी इनकम होगी उसका पांच परसेंट मुझे अगले पांच साल तक चाहिए हर महीने। तो हो सकता है आप इस पे मुझे नेगोशिएट करो, आप बोलो कि पांच साल नहीं मैं तीन साल के लिए कर सकता हूं, ठीक है। So that is called line of credit. Line of credit में बिजनेस का शेयर होता है, बट जो लोन होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ अमाउंट को वापस करने की ही बात होती है। इस टाइम पर अगर एग्जिम बैंक की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर भी मुंबई है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में करी गई थी और एग्जिम बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं हर्ष बंगारी। क्या नाम है इनका? हर्ष बंगारी। और ये पैक्ट दो लोगों के बीच में साइन हुआ है। इस टाइम पे भारत के फॉरेन सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा हैं इनके द्वारा, और मालदीव्स के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं इनका नाम है अहमद लतीफ़। तो इन दोनों के बीच में ये पैक्ट साइन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से कितने रिमोट विलेजेस हैं जिनको ग्राम सेवा प्रोग्राम के अंतर्गत एडॉप्ट किया गया है? मतलब आप सीधे सीधे बोल सकते हो एसबीआई के द्वारा ग्राम सेवा प्रोग्राम के अंतर्गत कितने गांवों को गोद लिया गया है? तो एसबीआई ने तीस गांवों को एडॉप्ट किया है। और इन तीस गांवों के अंदर टोटल अगर बात करी जाए तो health care, education, livelihood, infrastructure, इन सभी की जिम्मेदारी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लेता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास इससे पहले हंड्रेड एडॉप्टेड गांव थे, अब टोटल एक सौ तीस एडॉप्टेड गांव हो गए हैं पूरे भारत के अंदर। ये जो तीस एडॉप्टेड गांव हैं ये छह राज्यों से हैं, हरियाणा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, पंजाब, वेस्ट बंगाल और गुजरात। इन छह राज्यों से टोटल तीस गांवों को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एडॉप्ट, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो ये जो सभी तीस गांव हैं इन सभी की देखभाल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाएगी। एसबीआई की स्थापना उन्नीस सौ पचपन में करी गई थी। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इस टाइम पे आलोक कुमार चौधरी। आलोक कुमार चौधरी, ध्यान रखिएगा सभी लोग, क्योंकि अभी हाल ही में इनका अपॉइंटमेंट किया गया था। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन हैं इस टाइम पे दिनेश कुमार खारा। अगला क्वेश्चन है, who has won prestigious United Nations Nansen refugee award? अभी हाल ही में नैनसन रिफ्यूजी अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? तो ये हैं एंजेला मर्केल, इनको सम्मानित किया गया है नैनसन रिफ्यूजी अवार्ड से। अगर आप भूले नहीं हैं तो आपको मैं याद दिला दूं, जर्मनी के अंदर एंजेला मर्केल पिछले कुछ टाइम से चांसलर के रूप में सर्व कर रही थी। इन्होंने लगातार दो बार सरकार के रूप में यहाँ पर सर्व किया है। अभी इस साल के शुरुआत में यहाँ पर सरकार पलट गई और एंजेला मर्केल की जगह पर जर्मनी के नए चांसलर बने हैं ओलाफ स्कूल्स। क्या नाम है इनका? Olaf Scholz. तो फिलहाल एंजेला मर्केल को यह सम्मान इसलिए दिया गया है कि इनके टाइम पीरियड में 1.2 मिलियन रिफ्यूजीज को जगह मिली है जर्मनी के अंदर, जिसकी वजह से यूनाइटेड नेशंस की तरफ से इनको सम्मानित किया गया। और यूनाइटेड नेशंस की दुनिया भर में रिफ्यूजीज के लिए एक संस्था है जिसको बोलते हैं United Nations High Commissioner of Refugees, UNHCR। संस्था का हेडक्वार्टर है जिनेवा। और नैनसन रिफ्यूजी अवार्ड जो है, इस अवार्ड की शुरुआत 1954 में करी गई थी। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्पेस वीक कब से कब तक मनाया गया, जिसको हिंदी में बोले तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह बोला जाता है। तो ये मनाया गया 4 से लेकर 10 अक्टूबर तक, 4 टू टेंथ ऑफ अक्टूबर। और इसकी थीम आप ध्यान रखिएगा, इस बार 2022 की थीम रही स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनिमल डे कौन से दिन मनाया गया? तो विश्व पशु दिवस इसलिए मनाया जाता है कि किसी भी तरीके के पशु हों, हमें उनकी देखभाल करनी चाहिए। अल्टीमेटली आज की डेट में आप देख रहे हो बायोडाइवर्सिटी कितना ज़्यादा मैटर करती है। अगर किसी भी पशु पक्षी का आप हैबिटेट अगर छीनते हो तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं वो ग्लोबल वार्मिंग को दावत देता है। तो वर्ल्ड एनिमल डे इसलिए मनाया जाता है कि इनके हैबिटेट्स को हम लोग कंजर्वेट करके रखें। इस बार 2022 की थीम रही शेयर्ड प्लैनेट और यह दिवस मनाया गया 4 अक्टूबर को, परसों के दिन यह दिवस मनाया गया। विश्व शिक्षक दिवस कौन से दिन मनाया गया, ये भी बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। तो देखिए, नेशनल टीचर्स डे तो हम सभी को पता है 5 सितंबर को मनाते हैं, तो आपको ऐसे ध्यान रखना है उसके जस्ट एक माह के बाद 5 सितंबर को नेशनल टीचर्स डे मनाते हैं। वर्ल्ड टीचर्स डे जस्ट एक महीने के बाद 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब मेरा आज का क्वेश्चन आपसे, आपको बताना है नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of blue revolution? Blue revolution का मतलब यह है कि फिशरीज को बढ़ावा देना, मतलब मछली उत्पादन को बढ़ावा देना। तो इनमें से कौन है जिनको जनक के रूप में जाना जाता है नीली क्रांति के? बाकी आज से दो बैच स्टार्ट हो रहे हैं बैक टू बैक एक साथ। सुबह 10 बजे से करंट अफेयर का फुल फ्लैश में मैं बैच स्टार्ट कर रहा हूं आने वाले सभी एसएससी एग्जाम के लिए। आप किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर राज्य के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस करंट अफेयर के बैच में मैं नवंबर 2021 से नवंबर 2022 तक के सारे करंट अफेयर डिस्कस करूंगा। इसके अलावा आज से मैं पॉलिटी का कंप्लीट बैच भी स्टार्ट कर रहा हूं GS GK के फाउंडेशन बैच में। इसकी टाइमिंग है दोपहर में तीन बजे। आप इन दोनों को ज्वाइन कर सकते हो। दोनों बैच का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। किसी पे भी क्लिक करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Discount code Varun triple seven है। इसकी मदद से आपको आज का बेस्ट ऑफर और एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट फ्लैट मिल जाएगा। ध्यान रखिए, दोनों बैच आने वाले एस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, इसलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।